Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey Of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, घर पर होंगे और सुरक्षित होंगे। गाइज आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर एक वीडियो लेकर आ गई हूँ। जो ये वीडियो है ये बहुत सारे बच्चों ने कमेंट कर कर मुझसे कहा था कि मैम इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाइए। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपकी ही डिमांड पर आपके लिए अच्छे-अच्छे टॉपिक्स पर वीडियो लेकर आती रहती हूँ। तो दोस्तों मेरा जो ये एफर्ट है आप सबके लिए है। तो दोस्तों प्लीज़ आप सबसे ये रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दें। सिर्फ मैं आपसे इतना ही चाहती हूँ। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज ये video. Relevance of Guru Tegh Bahadur's teaching in present day, कि जो गुरु तेग बहादुर जी की टीचिंग्स हैं वो प्रेजेंट डे में क्या इंपॉर्टेंस रखती हैं, उनकी क्या महत्वता है, उसके ऊपर आपको ऐसे लिखना है। तो सबसे पहले आप अपने एसे की स्टार्टिंग एक कोटेशन से करेंगे, क्योंकि अगर आप अपने एसे की स्टार्टिंग एक कोटेशन से करते हैं तो जो आपका एसे है वो बहुत इफेक्टिव होता है बच्चों। तो आप, अ, स्टार्टिंग कैसे करेंगे? ओह the great Guru Tegh Bahadur ji, a scholar who wrote spiritually, donate his turban majestically and had a heart as a big as the sea. तो जो गुरु तेग बहादुर जी हैं, a scholar who read spiritually, जो एक महान आत्मा है जिन्होंने अपनी जो टर्बन है उसको डिनोट, डोनेट कर दिया था, एंड हैड अ हार्ट, जिनका दिल जो अपने अंदर समुद्र की तरह विशाल दिल रखते हैं। समुद्र सबसे बड़ा होता है ना बच्चों, तो उसी की तरह उनका हृदय भी बहुत विशाल है। स्टार्टिंग आप इस तरीके से करेंगे तो आपने सुना होगा कि first impression is last impression, तो आपका इम्प्रेशन ही एग्जामिनर पर इतना अच्छा पड़ जाएगा कि वो, आ, इंटरेस्ट लेने लगेगा ऐसे में। तो आप इस तरीके से स्टार्टिंग करेंगे तो वो बहुत इफेक्टिव होता है। In India all religions are seen with equal eyes. ठीक है, भारत में हर एक रिलीजन को, हर एक धर्म को समान दृष्टि से देखा जाता है। Still there have been many riots in our country in the name of religion. हमारी कंट्री में रिलीजन के नाम में बहुत सारे रायट्स हैं। Many great people protect religion even without caring for their lives. ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी जान की परवाह नहीं करते हैं और अपनी जान धर्म को बचाने के लिए दे देते हैं। The place of Guru Tegh Bahadur ji is in the front line among the great men who sacrificed their life to protect their religion, human values and the principle. और जो ये सेक्रीफाइस की लाइन है, इसमें जो सबसे पहले नाम आता है वो गुरु तेग बहादुर जी का आता है, जिन्होंने धर्म को बचाने की खातिर, ह्यूमन वैल्यूज़ को बचाने की खातिर, सिद्धांतों को बचाने की खातिर अपनी जान की परवाह नहीं की और अपनी जान दे दी। Guru Tegh Bahadur ji is a great poet, a thinker and a warrior. जो गुरु तेग बहादुर जी हैं वो एक महान कवि, थिंकर और एक वॉरियर हैं, एक योद्धा हैं। उसके बाद जो उनकी बच्चों टीचिंग्स हैं वो आप पॉइंट वाइज लिखेंगे, क्योंकि ये तो आपका इंट्रोडक्शन था कि गुरु तेग बहादुर जी कौन थे, क्यों उनकी टीचिंग्स हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अब उनकी टीचिंग्स क्या थी और उनका प्रेजेंट डे में क्या इम्पोर्टेंस है वो हम साथ-साथ देखते चलेंगे। बच्चों अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपके हर एक कंपटीशन के लिए अच्छे-अच्छे ऐसे लेकर आती रहती हूँ। तो मेरी हर एक वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल होगी और आपको फर्स्ट प्राइज़ दिलाने में बहुत ही कारगर सिद्ध होगी, मतलब बहुत ही हेल्पफुल होगी। तो पहले उनकी टीचिंग थी master the art of self control. Most important teaching of Guru Tegh Bahadur ji is self control. उन्होंने क्या कहा था कि जो गुरु तेग बहादुर जी की जो सबसे इम्पोर्टेंट टीचिंग है वो है सेल्फ कंट्रोल, मतलब आत्मसंयम। तो आप सब लोगों ने सुना होगा कि हमारी फाइव सेंसेस होती हैं, ठीक है, हमारी पांच इंद्रियां होती हैं, हमें उसके ऊपर कंट्रोल होना चाहिए। He said the humans of nothing without self control. तो जो ह्यूमन है वो सेल्फ कंट्रोल के बिना कुछ भी नहीं है। In present day human is losing honesty, emotion and brotherhood. तो आज जो ह्यूमन है वो अपनी ऑनेस्टी, अपनी ईमानदारी, इमोशन और भाईचारा खोता जा रहा है। That's why, इस कारण today the great teachings of Guru Tegh Bahadur ji great importance. तो जो गुरु तेग बहादुर जी की टीचिंग्स हैं वो बहुत इम्पोर्टेंस आज के समय में रखती हैं कि मनुष्य को अपने ऊपर आत्मसंयम होना चाहिए। सेकंड आता है to overcome greed, desire, ego and pain. One of the most important teaching of Guru Tegh Bahadur ji is to overcome greed, because due to greediness some people are always saying me, me and me without very little regard for the need of feelings of other. This greed and desire create ego and pain.
तो बहुत सारे लोग हैं जो अपने अंदर ग्रीड, लालच को समाये रखते हैं। तो लालची व्यक्ति के अंदर सिर्फ मैं मैं मैं, ये मैं की ही भावना होती है, वो बहुत सेल्फिश हो जाता है। तो गुरु तेग बहादुर जी का कहना है कि मनुष्य की इच्छाएँ उतनी ही होनी चाहिए जिससे उसकी ज़रूरतें पूरी हों। ज़्यादा कंजर्व करने से, ज़्यादा लालच करने से कभी किसी का भला नहीं हुआ है। उससे उसके अंदर ईगो और जो पेन है वो डेवलप होने लगता है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझिए, आज आप भाई भाई का झगड़ा देखते हैं, ठीक है, क्यों देखते हैं? कोई ज़मीन के टुकड़े के ऊपर दोनों भाइयों का झगड़ा हो रहा होता है, तो ज़मीन का टुकड़ा जो है वो उसके प्रति क्या है, लोगों के मन में लालच है, भाइयों के मन में लालच है, जिससे क्या होता है, जिससे जो व्यक्ति है वो लालची बनता जाता है, जिससे भाई भाई आपस में बोलना पसंद नहीं करते हैं। तो इस ग्रीड को, इस लालच को ख़त्म करना है, तो ऐसी उन्होंने टीचिंग दी थी। नेक्स्ट देखिए, protect the ones who need protection even if it comes at the cost of one's own life. Through this, इसके द्वारा Guru Tegh Bahadur ji is pointing toward the materialistic world where people need to share their hard earned money, needs to donate the poor, because if each individual does this then automatically protection of others will be taken care of. इस टीचिंग के माध्यम से उन्होंने कहा है कि जो मनुष्य है वो जो अपनी हार्ड अर्निंग करता है, मेहनत से जो पैसा कमाता है, उसका कुछ परसेंट जो पुअर हैं उनको डोनेट करना चाहिए। इससे क्या होगा, ऑटोमेटिकली हर एक के प्रति प्रोटेक्शन पैदा हो जाएगा, एक बॉन्डिंग तैयार होगी। For example, the concept of langar is provide everyone in the need of food. तो जो लंगर का कॉन्सेप्ट चलाया गया था, जो ये लंगर है ये भी किससे चलता है, डोनेशन से चलता है। जब सब व्यक्ति डोनेट करते हैं, कुछ अर्निंग अपनी डोनेट करते हैं, उससे ही ये लंगर, अ, चलाया जाता है। और यहाँ पर क्या होता है, हर एक को खाना दिया जाता है। जब खाना वहाँ बैठकर खाते हैं तो वहाँ ये नहीं देखा जाता कि ये हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है या ईसाई है, सभी को मानवता की तराजू में तोला जाता है। ठीक है, तो इसलिए हर एक व्यक्ति को अपनी जो, अ, अर्निंग है उससे कुछ परसेंट डोनेट देना चाहिए, जिससे हर एक व्यक्ति की नीड्स, प्रोटेक्शन पूरी हो सके। तो गुरु तेग बहादुर जी एक बहुत ही कह सकते हैं कि महान व्यक्ति रहे हैं। उनकी जो टीचिंग्स हैं बहुत ही शानदार हैं बच्चों। Be content with one's own life. According of this teaching, Shri Guru Tegh Bahadur ji one's need to learn the art of what one need to satisfied with it. Always one need to watch the person.
ठीक है, उन्होंने कहा है कि मनुष्य है उसके मन में एक कंटेंट होना चाहिए जिसको लेकर उसे पूरी लगन होनी चाहिए और उससे वो सेटिस्फाइड होना चाहिए। ठीक है, हमेशा व्यक्ति के मन में एक कंटेंट चलता रहना चाहिए, उसकी लाइफ का एक एम ज़रूर होना चाहिए। Guru Tegh Bahadur ji also give the teachings of empathy. उन्होंने एम्पैथी की एक टीचिंग्स भी दी है। The ability to sense other people emotion, दूसरों के जो इमोशंस हैं उनको समझना। सेकंड सिम्पैथी उन्होंने कहा है। एंड थर्ड सेक्रीफाइस, कि हर एक व्यक्ति के मन में एम्पैथी, सिम्पैथी और सेक्रीफाइस, बलिदान, ये सब चीज़ें होनी नितांत आवश्यक हैं। गाइज अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, आपसे यही रिक्वेस्ट है। और मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर चीज़ें समय समय पर लेकर आती रहती हूँ। Shri Guru Tegh Bahadur ji played a significant role as he resistance the force of conversion of Kashmiri Pandit to Islam through he He was publicly beheaded in 1675 on the orders of Mughal Emperor Aurangzeb in Delhi. तो शुरू जो श्री गुरु तेग बहादुर जी थे उनका एक इम्पोर्टेंट रोल रहा है। उन्होंने जो कश्मीरी पंडित हैं उनको ध्यान में रखते हुए उनकी जो धर्म था उसको परिवर्तन ना हो इसके लिए उन्होंने अपनी जो जान है वो दे दी थी, जिसे लेकर जो औरंगजेब है उन्होंने 1675 में औरंगजेब के ऑर्डर पर दिल्ली में सरेआम चांदनी चौक पर उनका सर कलम कर दिया गया था। The teachings of Guru Tegh Bahadur ji should be remembered forever. उनकी जो टीचिंग्स हैं वो हमेशा के लिए हमें याद रहेंगी। Because of his superior sacrifice to uphold the value of rightness, truth, freedom और फेथ। क्योंकि जो उनका बलिदान है वो इस बात का गवाह है सच्चाई का, स्वतंत्रता का और विश्वास का। तो दोस्तों ये आपका पूरा ऐसे था। अब आपने ऐसे की स्टार्टिंग तो एक कोटेशन से करेंगे ही और एक एंड भी एक कोटेशन से करेंगे जो आपका ऐसे बहुत इफेक्टिव बनाएगा। Guru Tegh Bahadur ji, Guru Tegh Bahadur ji master of spirituality, distributor of charity, protector of humanity, protector of humanity. तो गाइज ये आपके लिए ऐसे था और आई होप आपको ऐसे पसंद आया होगा। और आपको अगर ऐसे पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे यही रिक्वेस्ट मैं चाहती हूँ, यही रिक्वेस्ट मैं करती हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को। और गाइज़ अगर आपको किसी इम्पोर्टेंट टॉपिक पर ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। तब तक के लिए thank you so much, all the best for your competitions, bye bye.